नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल ग्यान सर्तरोचक जानकारी में मेरा नाम है अन्जो राजवूत और आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि घर में हमें किस परकार की फोटो लगाने चाहिए घर की दिवारों बर हमें कैसी तस्वीरे लगानी चाहिए कौन से तस्वीरों को लगाना हमारे लिए सुब है और कौन से तस्वीरों को लगाना हमारे लिए सुब नहीं है कौन से तस्वीरों को लगाने से हमें किस परकार से नुकसान हो सकता है तो friends आईए जानते हैं सबसे पहली बात है कि महा भारत के युद्ध की तस्वीर हमें अपने घर में नहीं लगानी है क्योंकि इस प्रकार की तस्वीर है अगर हम अपने घर में लगाते हैं तो हमारे घर के लोगों में जो हमारे परिवार के सदस्य होते हैं उनके मन में आप सी कले या लड़ाई जगड़े की भावनाय उत्पन होती है और आपके घर में लड़ाई जगड़ा होने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है दूसरी बात है फ्रेंड्स अपने घर में कभी भी किसी कब्र या किसी समाधी की फोटू नहीं लगानी है क्योंकि इस प्रकार की फोटू अगर आप अपने घर में लगाएंगे तो इस तरी की फोटू आपको लाब कम हानी ज़्यादा देंगी इसे प्रकार से आपको हिंसक पस्वों की फोटू भी अपने घर में नहीं लगाना है जैसे कि कोई सेर किसी जीव की हत्या कर रहा है और उस प्रकार की फोटू आप अपने घर में लगा देते हैं तो यह आपके लिए अच्छा नहीं है, यह आपके परिवार के सदस्यों के लिए भी अच्छा नहीं है क्योंकि इस परकार की हिंसक फोटू देखने से घर की सदस्यों में आप सी ज़लडाई जगड़े की भावना जागती है और आपके घर में आपसे लोगों में जगडे होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं इसके अलावा आपको सेर, चीता, सुवर, सियार, गिद, भालू इस प्रकार के हिंसक पस्मों की फोटू आपको अपने घर में नहीं लगानी चाहिए ये फोटू अच्छे संकेत नहीं देते हैं इसके अलावा आप बहते हुए ज़र ने या बहते हुए पाने की फोटू भी अपने घर में ना लगाएं इस प्रकार की फोटू लगाने से आपके घर में फजूल खर्च जादा होता है आपके घर में पैसा नहीं टिकता है कब्र और समाधि की तरह ही आपको घर में कांटेदार पौधे नहीं लगाने हैं क्योंकि कांटेदार पौधे लगाने से घर में नकाराद्मक उड़ जायें प्रवेस करती हैं और घर की लोग परिसान रहते हैं इसलिए आप कभी भी घर में कांटेदार पौधे या कांटेदार पौधों की फोटू बिलकुल भी ना लगाएं बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो घर की हर दिवारों पर घर में जगए जगए भगवान की फोटू लगा देते हैं इस तरह से लगाएंगे फोटो तो ये फोटो आपको लाब कम और हानी ज़्यादा देंगी इसी प्रकार से डूपते हुवे सूरज की फोटो भी अपने घर में ना लगाएं डूपता हुवा सूरज सुप संकेत नहीं देता है इसलिए डूपते हुए सुरज की फोटो भी अपने घर में ना लगाएं तो फ्रेंड्स ये थी जानकारी कि घर में किस प्रकार की फोटो लगानी चाहिए तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और सेयर जरूर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से आपके लिए नई नई वीडियो लेकर आते रहते हैं आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस बाद